Good morning everyone, welcome to exam orbit classes. आज है आठ अगस्त और आज के इस सेशन में आठ अगस्त से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। जगदीप धनखड़ बने भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति। स्वीडन और फिनलैंड को अमेरिकी सीनेट ने नाटो में शामिल होने की दी मंजूरी। आगामी संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन की थीम होगी लाइफ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिया था प्रस्ताव। चीन ने ताइवान के चारों तरफ शुरू किया अपना सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास। भारत और अमेरिका उत्तराखंड के ओली में करेंगे मेगा सैन्य अभ्यास। आर बी आई ने लगातार तीसरी बार बढ़ाया रेपो रेट। गूगल ने देश की आज़ादी की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना की की शुरुआत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नीति आयोग की संचालन परिषद की सातवीं बैठक की की अध्यक्षता। भारतीय नौसेना की महिला पायलट्स ने पूरा किया अरब सागर पर सर्विलांस मिशन। उत्तराखंड सरकार ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का लिया निर्णय। अब डिस्कस करेंगे डिटेल से। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जलवायु परिवर्तन पर सत्ताईसवें संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी कि कॉप सत्ताईस की मेजबानी कौन करेगा? तो फ्रेंड जो कॉप सत्ताईस है ना, इसकी मेजबानी करेगा मिस्र यानी कि इजिप्ट। मिस्र में छह से अठारह नवंबर तक कॉप सत्ताईस की बैठक होगी और ये कहाँ पर होगी फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे मिस्र के शर्म अल शेख में इसे आयोजित किया जाएगा। अब ये सुर्खियों में क्यों बनी हुई है? क्योंकि हाल ही में इसकी थीम जारी की गई है जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा शुरू की गई एक वैश्विक पहल है life lifestyle for the environment संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन यानी कि कॉप सत्ताईस की थीम होगी। आगे डिस्कस कर लेते हैं कॉप के बारे में। Conference of parties, full form याद रखेंगे, कॉप का फुल फॉर्म होगा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जो कि U N F triple C के अंतर्गत आता है, जिसका गठन वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। U N F triple C की स्थापना वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैस सांद्रता को स्थिर करने की दिशा में काम करने के लिए की गई थी। फ्रेंड जो कॉप है ना, ये U N F triple C का सर्वोच्च निर्णय लेने वाला प्राधिकरण है और उन्नीस सौ पंचानवे से हर साल इसकी बैठक का आयोजन किया जाता है।
भारत, चीन, अमेरिका सहित इसमें एक सौ अंठानवे दल शामिल है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कॉप की पहली बैठक कहाँ पर हुई थी फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे बर्लिन यानी कि जर्मनी में आयोजित किया गया था। साथ ही में याद रखेंगे कि कॉप एट की जो बैठक हुई थी वो नई दिल्ली में हुई थी, जिसे दिल्ली घोषणा के नाम से जाना जाता है। और ये कब हुई थी फ्रेंड्स, तो दो हज़ार दो में हुई थी। कॉप छब्बीस की बैठक कहाँ पर हुई थी, तो ग्लासगो में आयोजित की गई थी। आगे डिस्कस कर लेते हैं मिस्र के बारे में यानी कि इजिप्ट के बारे में। तो मैप में आप सभी देख सकते हैं मिस्र की लोकेशन, जो कि आपको किस महाद्वीप में देखने को मिलेगा, अफ्रीका महाद्वीप में। नील नदी का वरदान किस देश को कहा जाता है फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे इजिप्ट को कहा जाता है। मिस्र की जो कैपिटल है वो कहीरा है और मिस्र की मुद्रा है मिस्री पाउंड। नील नदी कहाँ से निकलती है, तो ये विक्टोरिया झील से निकलती है, जो कि अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया झील। आसवान बांध किस नदी पर बनाया गया है फ्रेंड्स, तो इसे नील नदी पर बनाया गया है। भूमध्य सागर और लाल सागर को मिलाने वाली नहर कौन सी है, स्वेज नहर, जिसका निर्माण किया गया था अठारह सौ उनहत्तर में। स्वेज नहर किन दो महाद्वीपों को विभाजित करती है, तो आप सभी को याद रखना है ये एशिया को अफ्रीका से अलग करती है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को, जो कि आपको देखने को मिलेगा सिसिली द्वीप पर। सिसिली द्वीप किसका भाग है, तो इटली का भाग है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे डिटेल से। देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन होंगे? फ्रेंड्स, आगामी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, तो याद रखेंगे देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति होंगे जगदीप धनखड़, जो कि फ्रेंड्स कहाँ के राज्यपाल रहे हैं, तो ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे। ग्यारह अगस्त को ये उपराष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। आइए डिस्कस कर लेते हैं इन्हीं से रिलेटेड। साथ ही में आप सभी को ज्ञात होगा कि उपराष्ट्रपति वर्तमान में कौन है, एम वेंकैया नायडू, जिनका कार्यकाल दस अगस्त को खत्म हो रहा है और जगदीप धनखड़ ग्यारह अगस्त को उपराष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। आगे डिस्कस कर लेते हैं उपराष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। भारतीय संविधान का कौन सा आर्टिकल कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा? आर्टिकल तिरसठ। उपराष्ट्रपति पद के लिए कम से कम कितनी आयु होना आवश्यक है? पैंतीस। उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों को कौन देखता है? तो सुप्रीम कोर्ट देखता है। उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? मतों के बराबर रहने की स्थिति में। आगे डिस्कस करेंगे राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे उपराष्ट्रपति जी द्वारा किया जाता है।
उपराष्ट्रपति को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो संविधान के अनुच्छेद उनहत्तर के तहत प्रेसिडेंट दिलाता है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति कौन है। भारत के संविधान में उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो अमेरिका के संविधान से इन्हें ग्रहण किया गया है। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। आगे डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे होता है उपराष्ट्रपति का इलेक्शन। तो उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचन मंडल यानी कि इलेक्टोरल कॉलेज के जरिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति से होता है। फ्रेंड्स, याद रखेंगे कि दोनों सदनों के सदस्य इसमें हिस्सा लेते हैं और भारत के संविधान के आर्टिकल छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचन मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो इतनी जानकारी आप सभी को उपराष्ट्रपति जी के बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस देश की संसद के उच्च सदन यानी कि सीनेट ने स्वीडन और फिनलैंड को नाटो में शामिल करने को मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स, सीनेट किस देश का उच्च सदन है? तो ये है अमेरिका का, और इसने हाल ही में नाटो में शामिल होने के लिए स्वीडन और फिनलैंड को अपनी सहमति दे दी है। तो इसका आंसर होगा अमेरिका। आप सभी को ज्ञात होगा इससे पहले तुर्की तुर्की का नया नाम क्या कर दिया गया है? तुर्की कर दिया गया है। तो तुर्की ने भी अपनी सहमति दे दी थी नाटो में शामिल होने के लिए स्वीडन और फिनलैंड को। इसी के साथ फ्रांस भी अपनी सहमति दे चुका है। आप सभी को ज्ञात होगा कि यूक्रेन पर रूस के हमले के हमले से डरे स्वीडन और फिनलैंड ने नाटो का सदस्य बनने के लिए आवेदन किया था। इसके लिए सभी तीस नाटो सदस्य देशों के समर्थन की जरूरत है। इनमें अब तक दो तिहाई सदस्य अपना समर्थन दे चुके हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं नाटो के बारे में। तो सबसे पहले आप सभी मैप में देख सकते हैं जो ग्रीन कलर से आपको एरिया दिखाई दे रहा है, ये सब नाटो के सदस्य देश हैं। नाटो का फुल फॉर्म क्या होगा फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे उत्तर अटलांटिक संधि संगठन। नाटो की स्थापना की गई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। नाटो के वर्तमान में अध्यक्ष है रो बाउर और नाटो के सदस्य देशों की संख्या है तीस। याद रखेंगे, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। स्वीडन और फिनलैंड की लोकेशन भी आप सभी देख सकते हैं, ये है फिनलैंड और ये है स्वीडन। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, नीति आयोग की सातवीं शासी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में नीति आयोग की सातवीं बैठक आयोजित की गई थी जिसकी अध्यक्षता की गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अन्य ऑप्शंस के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। परमेश्वरन अय्यर ये कौन है? तो वर्तमान में नीति आयोग के सी ई ओ हैं। सुमन के बेरी ये नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं और धर्मेंद्र प्रधान है शिक्षा मंत्री।
आइए डिस्कस कर लेते हैं इस बैठक के बारे में। तो राष्ट्रपति भवन सांस्कृतिक केंद्र में आयोजित की गई इस बैठक का उद्देश्य केंद्र तथा राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच सहयोग का नया युग शुरू करने का माहौल बनाना है। फ्रेंड्स, इससे पहले बैठक कब हुई थी? तो जुलाई दो हज़ार उन्नीस में बैठक को आयोजित किया गया था। आगे डिस्कस करेंगे नीति आयोग के बारे में। नीति आयोग का गठन एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को योजना आयोग के स्थान पर किया गया था। नीति आयोग का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। जैसा कि वर्तमान में कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। उपाध्यक्ष सुमन के बैरी हैं और सी ई ओ हैं परमेश्वरन अय्यर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित एक सैन्य अभ्यास है? तो फ्रेंड, जो युद्ध अभ्यास है ना, इसका आयोजन किया जाएगा अमेरिका के साथ, यानी कि भारत और अमेरिका इसमें भाग लेंगे। आयोजन कब होगा फ्रेंड्स? तो अक्टूबर दो हज़ार बाईस में ये आयोजित होने वाला है और इसका आयोजन किया जाएगा उत्तराखंड के ओली में। इस अभ्यास के अठारहवें संस्करण में कई जटिल अभ्यास शामिल होंगे। इससे पहले यानी कि पिछला संस्करण कब हुआ था? तो अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में अमेरिका के अलास्का में इसे आयोजित किया गया था। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि जो बैरिंग जल संधि है ना, वो किसे अलग करती है। आगे डिस्कस कर लेते हैं अन्य युद्ध अभ्यासों के बारे में जो कि चर्चा में बने हुए थे। वरुण दो हज़ार बाईस नामक द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास भारत और किस देश की नौसेना के बीच हुआ? फ्रांस के साथ। भारत और किस देश की सेना के बीच संयुक्त विशेष बल अभ्यास यानी कि खंजर दो हज़ार बाईस का आयोजन किया गया था? किर्गिस्तान के साथ। बालिकतन दो हज़ार बाईस सैन्य अभ्यास का आयोजन अमेरिका और फिलीपींस के बीच हुआ था। डस्ट लेक एक्सरसाइज किन दो देशों के बीच हुई थी? तो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इंडिया की उड़ान परियोजना की शुरुआत किसने की है? तो फ्रेंड, जो इंडिया की उड़ान परियोजना है इसकी शुरुआत की गई है गूगल के द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस परियोजना के बारे में। तो भारत की आज़ादी के पिचहत्तर साल के सफ़र में हासिल की गई अहम उपलब्धियों को समेटे हुए गूगल ने एक ऑनलाइन परियोजना शुरू की है, जिसमें समृद्ध अभिलेखागार और कलात्मक चित्रण के जरिए देश की कहानी बयां की गई है। गूगल आर्ट्स एंड कल्चर द्वारा शुरू की गई परियोजना इंडिया की उड़ान देश की उपलब्धियों का जश्न मनाती है और यह इन पिचहत्तर वर्षों में भारत की अटूट और अमर भावना पर आधारित है। अगर आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम में कि जो इंडिया की उड़ान उड़ान परियोजना है ये किससे संबंधित है, तो फ्रेंड्स याद रखेंगे गूगल ने इसे शुरुआत की है इसकी। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
किस राज्य सरकार द्वारा प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का निर्णय लिया गया है? तो फ्रेंड्स ये निर्णय लिया गया है हाल ही में उत्तराखंड सरकार द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो उत्तराखंड सरकार ने प्रदेश के सभी तेरह जिलों में एक एक संस्कृत ग्राम विकसित करने का निर्णय लिया है। यानी कि हर जिले में एक ऐसा गांव होगा जहां के लोग संस्कृत भाषा में ही बातचीत किया करेंगे। इन गांवों के निवासियों को प्राचीन भारतीय भाषा को दैनिक बोलचाल में इस्तेमाल करने का प्रशिक्षण विशेषज्ञों द्वारा दिया जाएगा। साथ ही मैं आपको बता दें कि संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए इतने बड़े पैमाने पर इस प्रकार की पहल करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य है। और इससे पहले आप सभी को ज्ञात होगा कि कर्नाटक राज्य में केवल एक संस्कृत भाषी गांव भी है। संस्कृत उत्तराखंड की दूसरी आधिकारिक भाषा है, जबकि पहली भाषा है हिंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया है? तो ये जो अभ्यास है ना फ्रेंड्स, ये किया गया है चाइना के द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस अभ्यास के बारे में। तो यह अमेरिकी हाउस कीपर, जैसा कि आप सभी को ज्ञात होगा कि नैन्सी पेलोसी जो कि ताइवान की यात्रा पर गई थी और ताइवान की यात्रा के प्रतिशोध के रूप में यह अभ्यास शुरू किया गया है चाइना के द्वारा। आइए मैप में देख लेते हैं कि चाइना कहाँ है। तो ये आप सभी मैप में देख सकते हैं, ये है चाइना। चाइना की जो राजधानी है वो बीजिंग है। चाइना की मुद्रा यानी कि कैपिटल है रेमेनबी और चीन के जो राष्ट्रपति हैं वर्तमान में वो शी जिनपिंग हैं। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि बीजिंग में किसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, हाल ही में मौद्रिक नीति समिति की बैठक के बाद रेपो रेट क्या है? तो रेपो रेट हाल ही में आर बी आई द्वारा बढ़ा दी गई है और रेपो रेट कर दी गई है five point four zero percent. आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आर बी आई ने मुद्रास्फीति को काबू में लाने के लिए रेपो रेट को पचास आधार अंकों से बढ़ाकर पाँच पॉइंट चार ज़ीरो परसेंट कर दिया है, जिससे लोन पर ई एम आई बढ़ेगी। फ्रेंड्स, रेपो रेट क्या होती है? तो रेपो रेट वह दर होती है जिस पर वाणिज्यिक बैंक आर बी आई से पैसा उधार लेते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मौद्रिक नीति समिति में कितने सदस्य होते हैं, तो याद रखेंगे छह सदस्य होते हैं। और मौद्रिक नीति समिति की अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो रिजर्व बैंक के गवर्नर होते हैं, जैसे कि वर्तमान में शक्तिकांत दास हैं। मौद्रिक नीति समिति एक वर्ष में कितनी बार प्रस्तुत की जाती है, ये कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है, इसलिए याद रखेंगे मौद्रिक नीति एक वर्ष में छह बार प्रस्तुत की जाती है।
अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, हाल ही में भारतीय नौसेना की महिला पायलट्स ने किस सागर पर सर्विलांस मिशन पूरा किया है? तो ये पूरा किया गया है अरब सागर पर। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस मिशन के बारे में। तो नेवल एयर कॉन्क्लेव पोरबंदर में स्थित भारतीय नौसेना के I N A S तीन सौ चौदह के पांच अधिकारियों ने डोर्नियर टू टू एट विमान पर सवार होकर उत्तरी अरब सागर में पहला सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोई और निगरानी मिशन पूरा करके इतिहास रच दिया है। फ्रेंड्स, विमान की कप्तानी मिशन कमांडर यानी कि लेफ्टिनेंट कमांडर आंचल शर्मा थी। तो क्या मिशन की जो कमांडर थी इनका नाम आप सभी को याद रखना है, हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए। अब डिस्कस कर लेते हैं top ten static G K question. Ken Betwa link के बीच कौन सा टाइगर रिजर्व पड़ता है? तो याद रखेंगे पन्ना टाइगर रिजर्व, जो कि कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। माताटीला परियोजना किस नदी पर है? ये बेतवा नदी पर बनाई गई है। रेणुका बांध परियोजना किस राज्य में है? तो ये हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले की गिरी नदी पर है। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है फ्रेंड्स? तो याद रखना है देवनागरी है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? प्रेसिडेंट। सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? हाइड्रोजन। पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर और श्रीनगर को कौन सा दर्रा जोड़ता है? बुर्जिला दर्रा। लोधी वंश का संस्थापक किस कौन था? तो बहलोल लोधी था। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस होती है। पिछली क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स ने एयरबोर्न डिफेंस सूट की आपूर्ति के लिए किस देश की कंपनी के साथ एक समझौते आज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे? बेलारूस की कंपनी के साथ। सायो जोआओ उत्सव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इस उत्सव का आयोजन किया जाता है गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन था, राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन भारत में किस वर्ष किया गया था? दो हज़ार दस में। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। पहला क्वेश्चन है, भारतीय खुफिया एजेंसी इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आई बी के नए निदेशक हाल ही में कौन बने हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह राज्य कौन सा है जिसकी सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश अपनी सीमा को किस भारतीय राज्य से साझा नहीं करता है? तो फ्रेंड्स, इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much.